Mr. Jha and Mrs. Jha के किचन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक नई रेसिपी, टमाटर का अचार। जिन लोगों को अचार बहुत पसंद है उन लोगों के लिए ये बहुत ही खास रेसिपी है। बहुत झटपट बनने वाला अचार बिना धूप से भी बन जाता है और सालों साल चलता है। यह अचार एक बार आप बना लीजिए तो एक साल तक बिल्कुल नहीं खराब होता है। आप इसे किसी भी बर्तन में स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन कांच के बर्तन में रखिए तो यह बहुत ही अच्छा रहता है। हमने थोड़ा ही बनाया है तो हम प्लास्टिक के डब्बे में भी रख रहे हैं। और चाहे तो आप बनाते टाइम भी चाहे कांच के बर्तन में रखें चाहे प्लास्टिक में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो अब चलिए शुरू करते हैं अचार बनाना। यह अचार बनाने के लिए जितना पका हुआ टमाटर मिले उतना अच्छा है। हम मतलब ज़्यादा पका हुआ नहीं दिखा रहे हैं, लेकिन जितना पका आपको टमाटर मिल जाए उतनी अच्छी यह रेसिपी बनती है। और यह टमाटर को हम क्या करेंगे, चार टुकड़े में काट लेंगे। ना बड़ा साइज करना है ना छोटा साइज करना है, इस हिसाब से काट के। और जो हमारा इमली आता है उसमें जो एक दो रेसे रहते हैं, बिया रहता है, वह सब हम निकाल लिए हैं। उसका कचरा हम साइड में कर लेंगे। यह सिर्फ और सिर्फ इमली है और पानी से बिल्कुल नहीं धोना है, क्योंकि अचार में अगर पानी हम डाल दें तो हमारा अचार ख़राब हो जाएगा और सालों साल बिल्कुल नहीं चल पाएगा। तो इसे हमने क्या किया है, इमली को हमने कपड़े से पोंछ लिया था और टमाटर और इमली यह दोनों हम डाल के और नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और हल्दी। और इसमें हमें कुछ नहीं डालना है। जैसे कि हमने आधा किलो टमाटर लिया था तो इसमें हमने 100 ग्राम तक ही इमली डाला है। अगर आप ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो आप 150 ग्राम डालिए, लेकिन यह 100 ग्राम में बहुत ही खट्टा हो जाता है। इससे ज़्यादा आप डालेंगे तो आप खा नहीं पाएंगे अचार। और तीन दिन के लिए इसे हम ढक्कन बंद करके इसे हम साइड में रख देंगे। तीन दिन बाद हमारा टमाटर का अचार कच्चा पक्का सा तैयार हो चुका है। अब इसे हम क्या करेंगे, एक बर्तन में निकाल लेंगे। और एक बर्तन में निकालने के बाद अब हम चाहे आप चम्मच के सहायता से चाहे हाथ के सहायता से, जैसे कि टमाटर में छिलका रहता है वह छिलका हमें निकाल लेना है। कोई कोई इमली भी कड़क रहती है जैसे सख्त, तो वह भी निकल आता है, क्योंकि यह तीन दिन में अच्छे से फूल जाता है तो यह सब निकल आएगा। तो वो कचरा रहता है वो उसे हम निकाल लेंगे।
और इसमें कुछ नहीं करना है, ऐसे ही हमें सब निकाल के उसे हम साइड में रख देंगे, उसे हम कचरे में फेंक देंगे। और जो हमारा अचार है उसे हम बर्तन में रहने देंगे। दो से तीन मिनट लगता है यह प्रोसेस करने में। अब हम चलते हैं मसाले की तैयारी करते हैं। तो मसाले में जैसे अजवाइन, मेथी, अखा धनिया, यह सब हम भून लेंगे। भूनने के बाद क्या करेंगे, उसे हम मिक्सर में पीस लेंगे। जीरा, मसाला हमें सब डालना है, खाली राई नहीं डालना है, क्योंकि टमाटर के अचार में अगर हम राई डाल देंगे तो उससे उसका स्वाद बिगड़ जाता है। तो हमें इतना ही मसाला डालना है। और यह सब मसाले को हम भून के इसे हम दरदरा सा मिक्सर में पीस लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें। अब हमारा मसाला भुन चुका है, वह थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो उसे हम मिक्सर में दरदरा सा पीस लेंगे। अब हमारा मसाला पीस चुका है। हमें ऐसे ही पाउडर चाहिए, इससे ज़्यादा हम बारीक कर देंगे तो वह बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। अब हमारा अचार बनाने का मसाला भी तैयार है और टमाटर भी तैयार है। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। अब हमने एक कढ़ाई लिया है और उसे हम गरम कर लेंगे। और राई तेल, अचार में तो राई तेल ही डलता है, तो इसमें हमने 100 से 150 ग्राम तक अभी तेल डाला है। वैसे इतने तेल में ही हमारा अचार तैयार हो जाएगा, क्योंकि हम अचार कम बना रहे हैं, नहीं तो अचार में तो जितना तेल आप डालिए उतना अच्छा लगता है। तो यह तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, जो हमने टमाटर को एक बर्तन में रखा था उसे हम पहले डाल देंगे। उसे डाल के उसका कच्चापन जो रहता है उसे हम हल्का सा भून लेंगे। इसीलिए हमने आपसे बोला था यह बिना धूप के अचार तैयार हो जाता है। और जो मसाला हमने पीस के रखा था वह भी इसमें हम डाल देंगे। और अचार तो तीखा ही पसंद आता है, तो तीखे के तौर पे अभी तक हमने इसमें कुछ नहीं डाला है। तो हम क्या करेंगे, मिर्ची पाउडर डालेंगे तीखे के तौर पे, जिससे हमारा अचार चटपटा सा तैयार हो जाएगा। तो पहले हम थोड़ा सा इसे भून लेंगे। अब इसमें हमने कलौंजी डाल दिया है, जिसे मंगरेल भी कहा जाता है। यह सब डाल के हम मिक्स कर लेंगे। अब देखिए अचार तेल छोड़ने लगा है।
यह बिना मिर्ची डाले ही इसका कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अगर हम मिर्ची पाउडर डालेंगे उसके बाद इसका कलर आप देखिएगा कितना अच्छा लगता है। अब हम तीखा करने के लिए इसमें मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। अब देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। यह सब डाल के अच्छे से हम भून लेंगे। यह भूनने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, 10 से 15 मिनट, इतने ही टाइम में आपका अचार तैयार हो जाता है। अब देखिए अचार जो है हमारा वह पूरी तरह से कढ़ाई छोड़ने लगा है, मतलब अब हमारा अचार लगभग लगभग तैयार हो गया है। उसे हम ठंडे होने के लिए ढक के 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। 10 मिनट बाद हमारा अचार देखिए अब ठंडा हो चुका है। अब हमारा टमाटर वाला अचार सर्व करने के लिए तैयार है। यह रोटी के साथ, दाल चावल के साथ, आप किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा। और इसे बनाना बिल्कुल झंझट का काम नहीं है और यह झटपट बन जाता है और बिल्कुल मेहनत भी नहीं है यह अचार बनाने में। और अगर आप ज़्यादा दिन के लिए अचार स्टोर करके रख रहे हैं तो इसे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जैसे कभी-कभी महीना, दो महीना, छः महीने में इसमें आपको हल्का सा ऑयल डाल के इसे ऐसे ही गर्म कर देना है। अगर आपके घर में धूप आता है तो आप इसे कभी-कभी धूप भी दिखा सकते हैं। उससे क्या होगा, हमारा अचार सालों साल चलता है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें और अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।